नमस्कार, आप Live Cities देख रहे हैं, मैं हूं आपके साथ रोहित वर्मा। देखिए, बिहार में कोरोना के मामले जिस तरीके से मिलने लगे हैं, कहीं ना कहीं लोग अब डरे हुए हैं, सहमे हुए हैं। पिछले ही दिनों बात करें तो बांका जिले का एक रहने वाला व्यक्ति कोरोना पॉजिटिव पाया गया, जिसकी ट्रेवल हिस्ट्री केरला और अन्य राज्यों में थी। दो लोग कोरोना पॉजिटिव बिहार में पाए गए हैं, जिसके बाद कल बिहार के मुख्यमंत्री नीतीश कुमार और डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव ने बैठक बुलाई थी। बैठक में कई निर्णय लिए गए हैं। देखिए, इस वक्त हम पटना के IGIMS अस्पताल में खड़े हैं। जो ये कोविड वार्ड है वो पूरी तरीके से तैयार कर लिया गया है। चूंकि कल की बात करें तो कल घंटों चली हाई लेवल मीटिंग में, स्वास्थ्य विभाग की मीटिंग में जो है कई बड़े फैसले लिए गए हैं, जिसमें साफ तौर से अब किसी भी अस्पताल परिसर में कोई भी लोग जाते हैं तो उनकी टेस्टिंग और मास्क लगाना अनिवार्य है। हमारे साथ बात करने के लिए डॉक्टर साहब हैं, हम बात करेंगे कि आखिर किस तरीके से यहाँ पर तैयारी की जा रही है और पटना के IGIMS हॉस्पिटल में अब अभी फिलहाल कितने बेड का ये वार्ड तैयार किया गया है। सर, किस तरीके से तैयारी IGIMS में आप लोगों के द्वारा की गई है?
अभी सतर्कता के तौर पे हम लोगों ने चौदह बेड का वार्ड और तीन आइसोलेशन आईसीयू तैयार किए हैं और किसी भी स्थिति से निपटने के लिए हमारे पास पर्याप्त संसाधन उपलब्ध है।
जी। जी, पिछली बार Oxygen की कमी देखने को मिली थी कई अस्पतालों में, क्या इस बार पूरी तैयारी मुकम्मल है?
नहीं, इस बार पिछली बारों से ही सबक लेते हुए जो निर्णय लिए गए हैं, अभी Oxygen की कोई कमी नहीं है और अभी जो वेरिएंट फैला है उस हिसाब से बहुत खतरे की कोई बात नहीं लगती है।
लोगों को डरने की ज़रूरत नहीं है।
नहीं, लोगों को सतर्क रहने की ज़रूरत है, डरने की ज़रूरत नहीं है।
जी।
और मैं लोगों को यही सलाह दूंगा कि मास्क का प्रयोग फिर से शुरू कर दें, हैंड हाइजीन और सोशल डिस्टेंसिंग मेंटेन रखें।
जी। अगर कोई भी लोग हॉस्पिटल में जाते हैं तो क्या उनको किस तरीके की सावधानी बरतने की अभी फ़िलहाल ज़रूरत है प्रायोरिटी के?
नहीं, सावधानी वही है जो पहले थी कि मास्क का प्रयोग करें, हाथों का सफाई रखें, हैंड सैनिटाइजेशन और सोशल डिस्टेंसिंग।
जी। जी। यहाँ पर अभी फ़िलहाल चौदह बेड का है ये।
अभी फ़िलहाल चौदह बेड के
आईसी आईसीयू में किस तरीके से तैयारी?
आईसीयू में तीन आइसोलेशन आईसीयू की तैयारी है।
तो तीन आइसोलेशन आईसीयू की तैयारी है और हर बेड पर देखिए Oxygen की सुविधा दी गई है। ये Oxygen पाइप के जरिए यहाँ पर Oxygen उन पेशेंट को पहुंचेगा और मुकम्मल तैयारी पहले से ही कर ली गई है। देखिए, पिछले दिनों की बात करें तो पिछले दो दिनों पहले जो है कोरोना के दो मरीज पॉजिटिव पाए जाते हैं बिहार में, और जिसमें एक राजधानी पटना के गर्दनी बाग का रहने वाला व्यक्ति होता है तो दूसरा बांका जिले का रहने वाला होता है। और पटना के सभी अस्पतालों को या फिर बात करें तो बिहार के सभी सरकारी अस्पतालों को अलर्ट मोड पर रहने के लिए कहा गया है। कल ही चौबीस घंटे पहले ये पूरी बैठक होती है, स्वास्थ्य विभाग की ये बैठक होती है। डिप्टी सीएम तेजस्वी यादव और मुख्यमंत्री नीतीश कुमार के नेतृत्व में स्वास्थ्य विभाग के कई आला अधिकारी मौजूद होते हैं, जिन्होंने इस बैठक में कई बड़े फैसले लिए हैं लिए थे। कल ही हमने आपको बताया था और अब हमने ये भी बताया था कि किस तरीके से अब जो जांच थी उसको उस जांच में तेजी लाने की बात कही गई है, मास्क का उपयोग करने के लिए कहा गया है और स्वास्थ्य विभाग को अलर्ट रहने के लिए कहा गया है। ये तस्वीरें हमने आपको दिखाई पटना के IGIMS अस्पताल से। बहरहाल इस खबर में बस इतना ही। अगर आपने अब तक Live Cities को सब्सक्राइब नहीं किया है, जल्द से जल्द Live Cities को सब्सक्राइब कर ले। धन्यवाद।